जय हिंद दोस्तों, ALL INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। तो आज हम बात करने वाले हैं ITBP Constable Syllabus के बारे में। जो सिलेबस लेकर हम आए हैं 2023 के अंतर्गत, तो वो किस किस पोस्टों के लिए है, तो टेलीकॉम और टेलीकम्युनिकेशन पोस्टों के लिए है। ठीक है, जैसे आपको पता होगा टेलीकॉम टेंथ पर फिल हुआ था फॉर्म और टेलीकम्युनिकेशन हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन तो ट्वेल्थ पर आपने फिल किया था। तो फ्रेंड चलिए अब वीडियो को और चलते हैं। कहीं भी डाउट हो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हो, आप कमेंट करें और मैं कमेंट का रिप्लाई जल्द से जल्द दूंगा। तो फ्रेंड आपको जिस भी टॉपिक पर डाउट लगे कमेंट करें और एक एक चीज़ को बारीकी से जाने और कहीं भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन करें। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। मैं आपसे एक यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप भारतीय हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें। आइए वीडियो की ओर चलते हैं। बात करते हैं थोड़ी सी भर्ती के बारे में, जो आपको हम बता दें टोटल पोस्टों की संख्या थी 293 पोस्ट थे। ठीक है, ITBP Constable के टेलीकम्युनिकेशन और टेलीकॉम के अंतर्गत। ठीक है, तो जिसमें हम बात करेंगे कि आपने ये फॉर्म फिल कर चुका है। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपने इसका फिजिकल्स भी हो चुका है। तो अब बात करते हैं इसकी प्रोसेस के बारे में। जैसे कि आपको सिलेक्शन प्रोसेस है, चयन की प्रक्रिया, तो पहले बता दें आपको, आपने पीटी टेस्ट और पीटी टेस्ट को, को क्वालिफाई कर लिया। ठीक है, आपने इस प्रक्रिया से आप गुजर चुके हैं। अब बात करते हैं आगे, जो अगला सिलेक्शन होगा किस प्रकार होगा, तो उसके बाद आपका रिटन होगा। ठीक है, आपको पता होगा फिजिकल के समय आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं लिए गए थे, ओनली फॉर अगर आप ओबीसी हैं, एससी हैं, एसटी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं, वो आपने सर्टिफिकेट दिए और साथ ही आपको एक, अ, आईडी प्रूफ के अंतर्गत आपने टेंथ का सर्टिफिकेट दिया था या मार्कशीट दिया था जिस पे आपको डेट ऑफ बर्थ इशू था। ठीक है, और नाम सही सही था, तो वो आपको बता दे। इसलिए लिखित परीक्षा होने के बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होगा। तो जस्ट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो भी लेकर आऊँगा कि लिखित परीक्षा में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो किस प्रकार होंगे, और साथ ही मैं बताऊंगा आपका कि वो जो सिलेक्शन प्रोसेस में किस किस चीज़ की डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी उसका भी वीडियो आपको जस्ट ही मिल जाएगा। तो फ्रेंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, जिससे हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो सके। जैसे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होने के बाद आपको फाइनल बने होगा कि आपका मेडिकल्स, मेडिकल्स आपका होता है। अगर आप मेडिकल्स फुल एक बार में फुल्ली फिट हो जाते हैं तो हो जाते हैं, नहीं तो फिर आपका री मेडिकल्स के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, री मेडिकल क्वालिफाई करने के बाद आपको फिर से आप मेडिकल फुल्ली फिट हो जाते हैं, उसके बाद फाइनल मेरिट बन जाएगा। चलिए, तो ये आपकी प्रोसेस थी। हम आगे की ओर चलते हैं।
मैं बता दूं आपको परीक्षा की जो तिथि है अभी घोषणा नहीं हुई है। जैसे इसका अपडेट आएगा मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। मैं थंबनेल पर भी नहीं लगाया था कि आपका एग्जाम कब होगा, इसलिए कि अभी एग्जाम के लेकर कुछ ऐसा अपडेट नहीं निकल के आया। लेकिन ऐसे लगता है कि आपको सितंबर के आसपास आपका हो सके तो एग्ज़ाम हो जाएगा। इसलिए कि जब आपका एग्ज़ाम होगा तो एएसआई, एसआई, टेलीकम्युनिकेशन और ट्रेडमैन्स सारा का एग्ज़ाम जस्ट हो जाएगा। ये नहीं कि आपका एक एक करके कराया जाएगा, नहीं, ये हो जाएगा तो सबका बाई लाइन हो जाएगा। इसलिए कि आपको पता होगा कि एएसआई से भर्ती शुरू हो चुकी थी, एएसआई हुआ, फिर टेलीकॉम हुआ, टेलीकम्युनिकेशन हुआ, फिर हेड कांस्टेबल हुआ और ट्रेडमैन की भी भर्ती अभी तक फिजिकल्स हो रहा था, अब वो भी आपको समाप्त होने वाला है। तो चलिए ये प्रोसेस थे, हम आगे की ओर चलते हैं और परीक्षा के बारे में जान लेते हैं। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमने यही बात करनी है कि आपने तो फिजिकल्स क्वालिफाई कर लिया, सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आपको ऊपर भी बता दिया। ठीक है, यही आपका प्रोसेस है, इसमें कोई आपको डाउट नहीं होने वाला है। तो फ्रेंड अब बारी आती है हम लोग की फिजिकल्स के बाद बारी आती है रिटर्न के बारे में। तो रिटर्न क्या होगा, किस प्रकार होगा, एक एक चीज़ को जानेंगे। तो सबसे पहले बता दें आपको, ये आपका जो एग्जाम होगा बहु विकल्पीय, ठीक है, बहुविकल्पीय में ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे। ठीक है, ये आपके ओएमआर पर आधारित कंप्यूटर बेस्ड है। या आपको देखिए मैं बता दूं आपको कंप्यूटर बेस्ड यानी आपका ऑनलाइन आपका एग्जाम होगा। ठीक है, कंप्यूटर आधारित क्वेश्चन पर, कंप्यूटर आधारित यानी सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ठीक होता है। ये आपको पता होगा कि आपने ऑनलाइन एग्जाम दिए होंगे तो कैसे होता है। ठीक है, पिछले बार जो टेलीकम्युनिकेशन का हुआ था वो ऑफलाइन एग्जाम हुआ था, मैं बता दूं आपको वो ऑफलाइन हुआ था। ये एग्जाम आपको ऑनलाइन होगा अभी तक की संभावना का, इसलिए कि ट्रेडमैन की एग्जाम ऑफ ऑनलाइन हुआ, ऑफलाइन पहले हुआ था, लेकिन पेपर लीक होने की वजह से आपको वो टेली ट्रेडमैन की एग्जाम आपको ऑनलाइन कराया गया। लेकिन बता दो आपको टेलीकम्युनिकेशन के पिछली बार जो भर्ती हुई थी उसका एग्जाम ऑफलाइन ही हुआ था, लेकिन इस बार हमको चांसेस है कि ये आपका हंड्रेड परसेंट की आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा। चलिए अब बात करते हैं जो क्वेश्चन रहेंगे वो किस किस भाषा में रहेंगे। ठीक है, अगर आपने हिंदी और इंग्लिश भाषा है तो आपको कोई दिक्कत नहीं, अगर आप बंगाली चूज करते हैं, अगर आप किसी और राज्य से हैं तो आपको वहाँ आपकी मातृभाषा चुनने की अलाउ होती है। ठीक है, टोटल प्रश्नों की संख्या कितनी हो जाएगी, सौ प्रश्न हो जाएंगे। ठीक है, लिखित परीक्षा जो होगी आपकी दसवीं कक्षा के अंतर्गत हुई। ये बता दूँ टेलीकम्युनिकेशन की आपको बता दूँ कि वो टेंथ लेवल का था, मैं पहले भी बता चुका हूँ। अब बात करते हैं परीक्षा की <clears throat> समय समय जो रखा गया है आपको 120 मिनट रखा है, क्वेश्चनों की संख्या से आपको 120 मिनट में 100 क्वेश्चनों को सॉल्व करना है, ये आप अच्छी तरह से ध्यान रखें।
ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कि किस किस चैप्टर किस किस विषय से कितने क्वेश्चन रहने वाले हैं एक एक चीज़ की ओर। तो थोड़ा सा आप ध्यान से सुने तो मैं बता दूं आपको। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं एक यानी सामान्य अंग्रेजी, अंग्रेजी माध्यम रहेगा इसका, अंग्रेजी ही, इंग्लिश ही रहेगा, ठीक है। वो आपका 10 क्वेश्चन रहेंगे और टोटल 10 मार्क्स के रहने वाले हैं, ठीक है, ये आपको मैं बता दिया। अब बात करते हैं सामान्य हिंदी, इसकी माध्यम जो लैंग्वेज माध्यम रहेगी वो हिंदी ही रहेगी। वो आपका क्वेश्चनों की संख्या कितना हो जाएगी 10 और मार्क्स कितने हो जाएंगे 10, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे जो हमारी आती है समान जागरूकता, ठीक है, ये हमारा जीके जो होगा क्वेश्चन वो आपको इंग्लिश और हिंदी, ठीक है, लैंग्वेज में रहेगा। जिस भाषा में आप अपना क्वेश्चन देना चाहते हैं वो दे सकते हैं, इसमें कोई इसमें दोहराए नहीं है कि आप इंग्लिश में या हिंदी में, कोई इसमें दिक्कत आने वाली नहीं है, ठीक है। पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे पंद्रह मार्क्स के, ठीक है। आगे बात करते हैं रीजनिंग के बारे में, जो आपको ये भी दो लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रहेंगे, वो आपको पंद्रह मार्क्स के रहेंगे और ये भी पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे पंद्रह मार्क्स के, ठीक है। अब बात करते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और गणित के बारे में, ठीक है। तो फिजिक्स भौतिकी शास्त्र, भौतिकी विज्ञान से रहेंगे वो भी आपको बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स, रसायन विज्ञान से रहेंगे दस क्वेश्चन दस मार्क्स, गणित से रहने वाले हैं बीस मार्क्स और बीस क्वेश्चन के। टोटल क्वेश्चनों की संख्या कितनी हो जाएगी सौ, सौ क्वेश्चनों की संख्या और अंकों की संख्या कितनी हो जाएगी सौ, और समय अवधि आपका रहेगा एक सौ बीस मिनट, ठीक है। ये बात बहुत अच्छे से समझ लें, ये आपका एक सौ, ये क्या चीज़ के लिए था, हेड कांस्टेबल के लिए था। अब बात करते हैं टेलीकॉम कांस्टेबल, टेलीकॉम यानी टेलीकॉम के लिए, ठीक है, ये आपकी प्रोसेस। चलिए अब बात करते हैं टेलीकॉम के लिए। तो टेलीकॉम में हम बता दें आपको सामान्य अंग्रेजी, ठीक है, वो आपका माध्यम इंग्लिश रहेगा, वो आपका प्रश्नों की संख्या रहेगी पंद्रह और टोटल मार्क्स रहेंगे पंद्रह। सामान्य हिंदी की बात कर ले तो वो हिंदी लैंग्वेज में रहेंगे पंद्रह क्वेश्चन और पंद्रह मार्क्स। और समान जागरूकता की बात कर ले, ये आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रहेंगे, जिस लैंग्वेज में आपको आसान लगे आपको क्वेश्चन सॉल्व करना उसमें कर सकते हैं। ये आपका हो जाएगा बीस क्वेश्चन और बीस मार्क्स, ठीक है। आगे चलते हैं, चलिए आगे चल रीजनिंग की जो बात करते हैं, ठीक है, ये आपका बीस क्वेश्चन और सॉरी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रहेंगे और बीस क्वेश्चन रहेंगे बीस मार्क्स रहेंगे, ठीक है। समान उसके बाद हम बात करते हैं मैथ के बारे में, तो तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स, ठीक है। ये आपका टोटल क्वेश्चनों की संख्या हो जाएगी हमारे सौ, ठीक है, सौ क्वेश्चन हो जाएंगे, सौ अंक हो जाएंगे। आप ये ध्यान से देखें, सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स और समय अवधि रहेगी आपकी एक सौ बीस मिनट, ठीक है। तो मैं बता दूं आपको आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और साथ ही बताएं कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं।
चलिए, तो इससे आने वाले समय में आपको सीट बाई सीट हम कट ऑफ बता सकते हैं कि आपका किस राज्य से कितना कट ऑफ जाने वाला है। चलिए नेक्स्ट और आगे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और आगे की ओर चलते हैं तो हमारा नेक्स्ट और अगला टॉपिक है न्यूनतम योग, ठीक है। लिखित परीक्षा में आपका कितना मार्क्स से आपको कम से कम पास करना है, ठीक है। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले पर, सामान्य और भूतपूर्व सैनिक को, ठीक है, मतलब एक्स सर्विसमैन और समान युवा कैटेगरी के लिए आपको कम से कम आपको 35% यानी 100 में कम से कम आपको 35% बनाते हैं, 35 क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो आपका रिजल्ट पासिंग किया जाएगा, ठीक है। केवल क्या किया जाएगा, पास किया जाएगा, उससे आपका मेरिट नहीं बढ़ने वाला। मेरिट जो ऊपर से जो कट ऑफ आएंगे उसके अनुसार बनेगा। इसी तरह अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्गों के लिए 33% यानी 33 मार्क्स के लिए आपको क्वालिफाई के लिए आपको रखा गया है। तो अब बात करते हैं कि जो इंग्लिश से क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो किस किस चैप्टर से पूछे जाएंगे, इसकी भी जानकारी हम जानते थे। जैसे कि आपको इंग्लिश हो गया, ठीक है, इसमें कार्य, ठीक है, त्रुटि वाले क्वेश्चन रहेंगे, काल से रहेंगे मतलब टेंस से रहेंगे, ठीक है, लेखक, लेखक से रहेंगे, ठीक है। ये आपको जो आपको यहाँ दिख रहा है ये आपका पूरा इंग्लिश वाले सेक्शन के लिए है, ठीक है। अब बात करते हैं हिंदी के लिए। हिंदी में भी आपको रहेंगे शब्द रूप, शब्दों को स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, बहुवचन, किस प्रकार के लिंग होंगे जो आपको पुल्लिंग होंगे या स्त्रीलिंग होंगे, ठीक है, मुहावरे होंगे, ये आपको बताना है। पैराग्राफ भी आपके इसमें होंगे, प्रवाची शब्द भी होंगे, ठीक है, विलोम शब्द भी होंगे। तो फ्रेंड ये सब आपके हिंदी के कुछ कुछ चैप्टर जो हैं आपको है। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ आप इसे स्क्रीनशॉट ले लें, इससे क्या होगी आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगी कि आप इसे अपने जो भी बुक रखे होंगे उसमें आप इसको टिक मार्क कर ले, ITBP लिख देंगे यहाँ, ITBP, और उसमें आप लाइन से लिख देंगे एक नंबर में हमको क्या है, दो नंबर में क्या क्या, कौन कौन से चैप्टर हमको पढ़ना है। इससे क्या होगा हमको और आपको भी बेनिफिट होगी जो आप पढ़ने में कि हाँ ये चैप्टर मेरा कंप्लीट हो चुका है। आगे क्यों चलते हैं जिसमें आपको बात करते हैं समान जागरूकता, यानी आपको जीके और जीएस के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको जो मैं बता दूं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, भारत के पड़ोसी देशों के जो संबंधित शामिल है इस प्रकार के करंट अफेयर जो होंगे वो आपको आस पड़ोस के होंगे, इससे रिलेटेड होगा, ठीक है। विशेष खेल रूप से आपको जब एग्जाम होगा उस समय आपका किस देश से कौन सा मैच चल रहा है, क्या चल रहा है, इससे खेल संबंधित भी आपको क्वेश्चन रहने वाले हैं। इतिहास से रहने वाले हैं, संस्कृत, भूगोल, ठीक है, राजनीतिक शास्त्र और अर्थ, भारतीय अर्थशास्त्र और संविधान, क्या बोलते हैं, संविधान और विज्ञान से भी क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको रहने वाले हैं। चलिए आगे को चलते हैं, रीजनिंग में कुछ होंगे क्वेश्चन।
तो रीजनिंग और गणित के क्वेश्चन आपको यहाँ दिख जाएगा। जैसे गणित के बता दूँ आपको, अनुपात समानुपात, औसत, लाभ हानि, छूट संबंधित प्रश्न आपको रहने वाले हैं, ठीक है। ये आपको मौखिक और गैर मौखिक भी रहने वाले हैं क्वेश्चन। ये आपका मौलिक प्रतिशत, गणित और दशमलव अंश, ठीक है, ये आपको किसमें आएंगे, ये गणित के एग्जाम में आएंगे। रीजनिंग के आपको आएंगे, आपको जैसे पता होगा मौखिक और गैर मौखिक दोनों तरह के आपको एग्जाम इसमें होते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको जिस जिस चैप्टर यहाँ आपको देखिए जैसे दिख जाएगा, रक्त संबंधित यानी ब्लड रिलेशन, समानता, ठीक है, समान और अंतर, जो वर्ड्स के अंतर रहते हैं उसके अंतर्गत ये रहेगा, ठीक है। और ये आपको मैं बता दूं, इसमें जो जो चैप्टर दिए हैं वो अपने रीजनिंग के बुक्स खोलकर आप इसके देख ले और स्क्रीनशॉट मार कर रख ले। मैं देखिए एक एक चैप्टर बाय चैप्टर का नाम पढ़ते जाऊंगा तो वीडियो लंबा होगा, इस कारण से मैं आपको ये नहीं पढ़ पूरा पढ़ पाता हूँ। इसलिए आपको बहुत आसानी के लिए मैं आपको स्क्रीनशॉट की तरीका मैंने बता दिया, जिससे आप आसानी से स्क्रीनशॉट ले ले और कहीं भी कोई डाउट नहीं रहेगा। तो फिर नेक्स्ट हम वीडियो लेकर आएंगे आपको कि आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं और मेडिकल किस प्रकार होंगे, ठीक है। ये वीडियो भी आपको जल्दी प्रोवाइड किया जाएगा। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो में कहीं भी किसी प्रकार की दिक्कत हो तो कमेंट करें। और साथ ही मैं बता दूं आपको, जो भी आपको वीडियो बनाने में आवाज़ की दिक्कत हो, वीडियो क्वालिटी की दिक्कत हो, ठीक है, इसलिए आप कमेंट करें। चलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, और लाइक नहीं करने का क्या दिक्कत है, इसमें लाइक जरूर कर दे, जिससे आने वाले वीडियो को मैं जैसे आपको प्रोवाइड करूंगा। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।